ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, पूजन धर्म संस्कार चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको श्री हनुमान जी महाराज जी के बारे में बताने जा रहा हूँ। श्री हनुमान जी महाराज जी को कलयुग में बहुत सर्वप्रिय भगवान माना जाता है। ये कलयुग में हर प्रकार के कार्य को करने में सक्षम है। हनुमान जी की पूजा करना बहुत ही सरल है, लेकिन उसके नियम और सावधानियाँ जानना जरूरी है। पूर्ण भक्ति भाव के साथ ही पवित्र नियम से उनकी पूजा करने में बहुत जल्द ही प्रसन्न होकर आपकी मनोकामना पूर्ण कर देते हैं। श्री हनुमान जी महाराज तत्काल अपनी सेवा का फल प्रदान करते हैं। इसलिए मित्रों, इनके नियम और सावधानियाँ जरूर आपको रखनी चाहिए। कैसे करें बजरंग बली की पूजा? प्रातःकाल स्नान ध्यान से निर्वृत्त होकर व्रत का संकल्प लें और पूजा की तैयारी करें। मित्रों, हनुमान जी पूजा में विशेषकर साधक को अपने शरीर की शुद्धता और पवित्रता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। पूजा स्थल की साफ सफाई अच्छे से कर ले। हनुमान जी पूजा को विशेष मुहूर्त में ही करें। सुबह और शाम को शुक्ल पक्ष प्रथम मंगलवार से इसे प्रारंभ कर सकते हैं। हनुमान जी पूजा को के लिए विशेषकर लाल फूल का ही प्रयोग किया जाता है। पूजा के लिए दीपक में जो बाती लगाई जा रही है वह भी लाल सूत तथा लाल धागे की होनी चाहिए। विशेषकर साधक को इस बात ध्यान रखना चाहिए। श्री हनुमान जी और श्री राजा बलि राजा बलि और जो है अपने अश्वत्थामा, इन चारों को जो है अमरता का वरदान प्राप्त है। अश्वत्थामा को श्री कृष्ण भगवान ने श्राप दिया था, जिससे वो चिरकाल तक समय कभी न समाप्त होने वाला समय तक वो भटकता रहेगा। इसी प्रकार जी हनुमान जी महाराज जी को माता सीता और श्री राम भगवान का आशीर्वाद प्राप्त है। इस कारण से ही वो अपने इस संसार मंडल में, भूमंडल में वह अमरता को लेकर घूमते हैं। और जिस प्रकार से जो साधक अपनी परेशानियों से दुखी होते हैं, कष्टों से दुखी होते हैं, किसी प्रकार से कार्य सिद्ध नहीं होते हैं, मनोकामना पूर्ण नहीं हो पाती है, काम धंधे में बरकत नहीं बन पाती है, श्री हनुमान जी महाराज तत्काल उनके कार्यों को सिद्ध करते हैं और मनोकामना पूर्ण करते हैं। देखिए, जो साधक उनकी पूजा करता है तो उनको अपने आप मन में इस बात का अनुभव होने लग जाता है कि मेरे काम, मेरी पूजा सफलता की ओर कैसे जा रही है। मित्रों, श्री हनुमान जी महाराज जी को आप कम बता किए, ये बहुत तेजस्वी हैं, बहुत तेजस्वी हैं और बहुत बलशाली हैं, महाबुद्धि हैं। इनकी बुद्धि का कोई प्राकट नहीं है। बहुत इस प्रकार की इनकी जो है अपनी कीर्ति है, अपने कार्य सिद्धता रखते हैं। लेकिन आप ये जानिए, इनसे आप हमेशा अपनी दूरी को बनाए रखें, क्योंकि गृहस्थ जीवन में गृहस्थी जो मनुष्य होता है, चाहे वो स्त्री है या वर पुरुष है, देखो हनुमान जी महाराज जी की पूजा, वो ब्रह्मचारी भगवान है, उनको जो है ब्रह्मचारी अवस्था में ही पूजा करने का विशेष फल मिलता है। गृहस्थी जो करता है तो वो अपनी एक मर्यादा में उनकी पूजा करे, उनकी सेवा करे, अपनी एक मर्यादा रखे। कहते हैं कि हनुमान जी महाराज जो हैं, अगर कहीं चूक होती है, कहीं हमसे अनुचित की बात हो जाती है या कहीं किसी प्रकार से हमसे किसी प्रकार का अनुचित कार्य हो जाता है, तो हनुमान जी महाराज हमें बख्शते नहीं हैं, देखो माफ़ी नहीं देते हैं, वो तत्काल हमें कष्ट देते हैं। कष्ट में आप मानिए, हो सकता है आपके शरीर में एकदम से लगवा मार जाए या शरीर का कोई अंग अंग काम करना बंद कर दे, या आप देखिए आपको पागल बना दे। हनुमान जी महाराज ऐसे कष्ट देते हैं जो आदमी सहन नहीं कर पाता है। तत्काल वो एक्सीडेंट करा देते हैं, तत्काल जो है मृत्यु अवस्था में उसको पहुंचा देते हैं। बंधुओं, मैं आपको अपनी बात, जो मेरी बात जो है, मेरा अनुभव जो है, मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। आपको मेरी बात ये कहाँ तक सही लग रही है, कहाँ तक सही नहीं लग रही है, लेकिन मैं ये बात ज़रूर कहना चाहूँगा, हनुमान जी महाराज जी से आप अपनी दूरी बनाकर ही पूजा करें और उनकी जो है मन में पवित्रता होनी चाहिए। स्त्री के प्रति, माता के प्रति, बहन के प्रति, मन के प्रति उनकी हमेशा शुद्धता पवित्रता होनी चाहिए। हनुमान जी पूजा शुद्धता और पवित्र का विशेष ध्यान रखना चाहिए और एक ब्रह्मचारी ही मनुष्य उनकी विशेष पूजा कर सकता है। और जो सिद्धियाँ होती, अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता स्त्री जानकी माता, उस साधक में अपने आप ही वह शक्तियाँ विद्यमान होने लग जाती हैं। मेरा आपसे यह कहना है कि बंधुओं, सबसे पहले अपने जो माता पिता की जो सेवा नहीं करता है, जो उनकी माता पिता की अवहेलना करता है, उनके देखो भगवान प्रसन्न नहीं होते हैं। श्री हनुमान जी महाराज जी ने भी सियापति रामचंद्र भगवान जी के जो आज्ञा का पालन किया है, इसी प्रकार से अपने माता पिता का जो आज्ञा का पालन करता है उसके कार्य अपने आप बनते हैं। उसके बाद आप अपनी देवी देवता की पूजा की, गुरुओं की आप सेवा और आराधना कर सकते हैं। मित्रों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, हनुमान जी महाराज जी की को आप गुड़ और चने का प्रसाद अर्पित कर सकते हैं। इसके अलावा चाहे केसरी बूंदी के लड्डू, बेसन के लड्डू, चूरमा, मालपुआ, मलाई मिश्री का भी भोग लगाएं। हनुमान जी पूजा में आरती के बाद हनुमान जी को बजरंग बाण या सुंदरकांड सुंदरकांड का पाठ भी कर सकते हैं। नित्य नियम धारण करते हैं। जिस दिन पूजा करना है उस दिन से ही मांस मदिरा आदि का सेवन करना छोड़ देते हैं। जिस दिन पूजा करना हो उस एक दिन पूर्व ही ब्रह्मचर्य की पालना करना आरंभ करें और मन में किसी प्रकार का कामुक विचार न रखें। हनुमान जी पूजा के बीच किसी भी प्रकार का व्यवधान उत्पन्न न हो, ध्यान रखें। यदि घर में सूतक काल चल रहा हो तो पूजा न करें। हनुमान जी पूजा में तुलसी चरणामृत या पंचामृत का प्रयोग न करें। महिला हनुमान जी को वस्त्र व जनेऊ या चोला अर्पित न करें।
विशेषकर महिलाओं को महा महावारी के दौरान पूजा से दूर रखना चाहिए। देखो, हनुमान जी महाराज स्त्री से दूर रहते हैं। मैं ये नहीं कहता कि स्त्री hanuman chalisha न पढ़े, आप पढ़िए, घर में पढ़िए, पूजा स्थान में पढ़िए, अपने व्यापार स्थान में पढ़िए, पर विशेषकर जब भगवान प्रभु का प्रमुख स्थान है, देवालय है, उस जगह आप उसको दूरी बनाकर आप सेवा करें। हनुमान जी की किसी प्रकार की तांत्रिक पूजा नहीं करनी चाहिए। हनुमान जी का व्रत रखें और नमक, मिर्च और अनाज का सेवन कम करें, नहीं करना है। हनुमान जी की अर्पित किए गए भोग का प्रसाद शुद्ध घी से बने हुए होने चाहिए। मित्रों, हनुमान जी की पूजा, माता अंजनी और जानकी, सियापति रामचंद्र और लक्ष्मण जी पूजा भी अवश्य जरूर होनी चाहिए। हनुमान जी पूजा दौरान दीपक जला रहे और चमेली का तेल व शुद्ध घी होना आवश्यक है। सिर्फ एक ही वस्त्र पहनकर आप उनकी विशेष साधना पूजा कर सकते हैं। हनुमान जी मूर्ति या चित्र को लकड़ी के पाटे पर या लाल कपड़ा बिछाकर स्थापित करें और खुद कुश के आसन पर बैठकर ही पूजा करें। श्री हनुमान जी की महाआरती के बाद hanuman chalisha के अलावा यदि आप बजरंग बाण सुंदरकांड पाठ करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। मित्रों, और भी नई नई जानकारी मैं आपको बताता रहूँगा। जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे।